हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे। इसका नाम है Ankit Singh. जैसे कि आप सभी को पता है मेरा भी नाम अंकित है। स्टूडेंट चैनल पर हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना यार। और M H C E T twenty twenty two के स्टूडेंट हो तो जैसे कि स्टूडेंट एक डाउट मेरे से पूछे तो मुझे लगा इसका आंसर देना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल सही डाउट था स्टूडेंट का कि सर क्या समझो कोई बच्चा पाँच तारीख को पेपर दे रहा है, कोई छः को देगा, कोई सात को देगा, कोई आठ को देगा, कोई नौ को देगा, कोई दस को देगा, ठीक है। क्या शिफ्ट वाइज डिफ़िकल्टी बढ़ती है कि शिफ्ट वाइज पेपर आसान होते चलता है? तो ये सवाल स्टूडेंट को ज़रूर आया होगा कि वो सोच रहा होगा कि उसका पाँच तारीख को पेपर है, छः तारीख को पेपर आसान आ जाएगा और मेरा पाँच तारीख को है तो मुझे शायद हार्ड आ जाए और पहले दिन पेपर देना पड़ रहा है। तो देखो स्टूडेंट, ये तो किस्मत में था तुम्हारे, ठीक है, कि आपको पाँच तारीख को पेपर देना पड़ा, पर इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा हो सकता है पाँच तारीख का पहला पेपर का पहला दिन का पहला शिफ्ट इतना आसान आ जाए जो कि कोई पेपर उतना आसान बना ही ना हो, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि पाँच तारीख का पहला पेपर पहले शिफ्ट का इतना हार्ड आ जाए कि उससे हार्ड पेपर कोई बने ना, ठीक है। तो ये तो आपके नाम के हिसाब से यार रोल आपको अलॉट हुआ है किस दिन आपको पेपर देना है। आठ तारीख को भी पेपर इजी आ सकता है, नौ को भी आ सकता है, छः को भी आ हार्ड आ सकता है पेपर, पाँच को भी हार्ड आ सकता है। तो कोई उसमें वो मत रखो कि पेपर पहले दिन हार्ड से शुरू होगा फिर इजी होगा, या फिर पहले दिन इजी से शुरू होगा फिर हार्ड होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जिस दिन जिसको मिला है उसी हिसाब से पेपर होगा। पेपर का लेवल लगभग लगभग सेम होगा, बदलते बदलते रहेंगे, ठीक है। बाकी आपको जो डाउट होगा पूछ लेना, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो एंड करते हैं, thank you.